आज हम संयुक्त पूंजी वाली कंपनी, ज्वाइंट स्टॉक जो कंपनी है, उसके बारे में अध्ययन करते हैं। तो हम देखते हैं सर्वप्रथम इसकी जो मीनिंग है, मीनिंग ऑफ ज्वाइंट स्टॉक जो कंपनी है, कि कंपनी या निगम का अर्थ व्यक्तियों का एक समूह है, से है, जो द्रव्य या अन्य के बराबर का अंश दान एक संयुक्त कोष में जमा कराते हैं और इसका प्रयोग एक निश्चित उद्देश्य के लिए, जो वैधानिक उद्देश्य है, उसके लिए करते हैं। यानी छोटे छोटे टुकड़ों में पैसे इकट्ठे करके, या यूँ कहें कि कंपनी लाभ के लिए बनाई गई व्यक्तियों का एक ऐच्छिक संगठन है, जिसकी पूंजी हस्तांतरित अंशों में विभाजित होती है और जिसकी सदस्यता के लिए स्वामित्व की आवश्यकता है। यानी अंशों का जो है स्थानांतरण कर सकते हैं। जो परिभाषा की बात करें कि किम्बाल एम किम्बाल के अनुसार बात करें कि निगम इसकी प्रकृति से ही एक कृत्रिम व्यक्ति है जिसके किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए कानूनी अधिनियम रचा गया है और अधिकृत किया गया है। यानी जो कंपनी है विधान द्वारा एक कृत्रिम व्यक्ति है। सुली सुलिवान के शब्दों में बात करें तो निगम एक संस्था जिसमें एक या एक से अधिक प्राकृतिक अथवा कृत्रिम व्यक्ति होते हैं, जिसका निर्माण विधान द्वारा प्राय किसी विशेष उद्देश्य अथवा उद्देश्यों के लिए किया जाता है और जिसे सदस्यों का उत्तरदायित्व द्वारा चालू रखा जाता है। <coughs> ऐसे ही प्रोफेसर एल एच हेने के अनुसार संयुक्त पूंजी वाली कंपनी के लिए बनाई गई व्यक्तियों की एक ऐच्छिक संस्था है, जिसकी पूंजी हस्तांतरित अंशों में विभक्त होती है और इस, इसकी सदस्यता के लिए स्वामित्व की आवश्यकता होती है। प्रोफेसर हेने ने ही कंपनी में परिभाषा लिखते हैं कि कंपनी विधान द्वारा एक निर्मित कृत्रिम व्यक्ति है, जिसका उद्देश्य उसके सदस्यों से पृथक स्थायी अस्तित्व होता है, जिसके पास एक सार्व मुद्रा होती है। यानी एक रबड़ स्टैम्प की बात करें, अगर बात करें कि निष्कर्ष रूप में बात करें तो कंपनी विधान द्वारा एक निर्मित कृत्रिम संस्था है, जिसका अपना एक पृथक वैधानिक अस्तित्व होता है, जिसकी पूंजी अंशों में विभक्त होती है, जिसके धारकों का दायित्व सीमित होता है और वे अंश हस्तांतरण के लिए स्वतंत्र होते हैं और इनकी अपनी एक सार्व मुद्रा होती है। यानी निष्कर्ष रूप में हमने बात कर ली कि विधान द्वारा एक कृत्रिम व्यक्ति, इसके बाद एक सार्व मुद्रा, एक रबड़ सील। अब बात करें इसकी विशेषताएं, इन्हीं परिभाषाओं और मीनिंग में से ही बात करें तो इसकी जो विशेषताएं हैं, करेक्टरिस्टिक्स है, तो व्यक्तियों का ऐच्छिक संघ है। यानी न्यायाधीश जेम्स ने लिखा है कि कंपनी किस, किसी सामान्य उद्देश्य के लिए निर्मित बहुत से व्यक्तियों का एक संघ है, यानी कई व्यक्ति मिलकर स्वैच्छिक इस कारोबार के लिए तैयार होते हैं। कानून द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति, आर्टिफिशियल पर्सन की बात करते हैं कि विधान द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति और काल्पनिक अमूर्त है, क्योंकि इसका जन्म प्राकृतिक तरीके से नहीं होता है, यानी ये जन्म नहीं लेता, केवल जहाँ इसकी जो सील लग जाएगी वहीं ये है कंपनी के नाम से जानेंगे। पृथक वैधानिक अस्तित्व की बात करें, सेपरेट जो एंट्री एनिटी की बात करें तो कंपनी का एक विशेषता यह भी है कि अपने सदस्यों से पृथक वैधानिक अस्तित्व है। इसका मुख्य कारण यह है कि स्वयं विधान द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति होने की वजह से कंपनी द्वारा किए गए कार्यों के लिए वह स्वयं ही उत्तरदायी होता है और सदस्यों द्वारा किए कार्यों के लिए कंपनी उत्तरदायी नहीं होती है। स्थायी अस्तित्व की बात करें, अविच्छिन्न उत्तराधिकार की बात करें तो कंपनी का अस्तित्व स्थायी होता है क्योंकि कंपनी के सदस्यों की मृत्यु, पागल, हस्तानांतरण, दिवालिया होने का कंपनी के अस्तित्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि कंपनी तो विधान द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति है। सार्वमुद्रा कॉमन सील की बात करें तो प्रत्येक कंपनी एक सार्वमुद्रा होती है। कंपनी विधान द्वारा निर्मित एक कृत्रिम व्यक्ति है, इसलिए वह प्राकृतिक व्यक्ति की तरह अपने हस्ताक्षर नहीं कर सकती। तो जहाँ हस्ताक्षर की आवश्यकता होती है वहाँ ये रबड़ सील लगाकर, ये मोहर जिसको बोले, तो उसके नाम से काम चलता है। प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधि प्रबंध व्यवस्था की बात करें, कंपनी एक कृत्रिम व्यक्ति है, इसलिए वह स्वयं अपना प्रबंध नहीं कर सकती। उसके लिए सदस्य और अंशदारियों को भी प्रबंध करने का प्रत्यक्ष अधिकार नहीं होता है। ऐसी दशा में वे अपने प्रतिनिधियों अथवा संचालकों या प्रबंध संचालकों को चुनकर कंपनी का उत्तराधिकार सौंप देता है। ऐसे कंपनी का प्रबंध प्रतिनिधि प्रबंध द्वारा ही होता है, यानी उनके द्वारा चुने हुए या उन मनोनीत जो भी व्यक्ति हैं। सीमित दायित्व लिमिटेड लाइबिलिटी की बात करें तो साधारण कंपनी के सदस्यों का दायित्व उनके दो क्रय किए गए अंशों के अंकित मूल्य के बराबर या सीमित होता है। कार्य क्षेत्र की या सीमाओं की बात करें तो प्रत्येक संयुक्त स्कंद वाली जो कंपनी है अपने कामकाज में कंपनी अधिनियम, पार्षद सीमा नियम, पार्षद अंतर नियम पूर्णतया बंधी हुई होती है। यानी इन नियमों के अंदर या कंपनी अधिनियम जो पहले छप्पन जो आज के वर्तमान में 2013 आ गया, उसके अधीन ही इनको कार्य करना पड़ेगा। अंशों के हस्तांतरण, ट्रांसफर ऑफ शेयर्स की बात करें कि कंपनी एक सार्वजनिक कंपनी का कोई भी अंशदारी अपने अंशों को किसी भी अन्य व्यक्ति को स्वतंत्रता पूर्वक हस्तांतरण कर सकता है और कंपनी की सदस्य साथ मुक्त भी हो सकता है, यानी कंपनी उस अपने त्याग उसको बेचकर वह स्वतंत्र हो सकता है। लेकिन ध्यान रहे कि निजी कंपनी की अगर हम बात करें तो सदस्यों की संघ अंशों की जो स्वतंत्रता जो हस्तांतरण है उस पर प्रतिबंध होता है, उनके एक अंतर नियमों में ही प्रतिबंध लगे हुए होते हैं। पंजीकृत या समामिलित संघ की बात करें तो कंपनी व्यक्तियों का एक ऐच्छिक संघ है।
ऐच्छिक संघ अपितु कंपनी अधिनियम के अंतर्गत पंजीकृत या समामिलित भी होता है। इस संबंध में कंपनी अधिनियम को स्पष्ट लिखा है कि कंपनी से तात्पर्य किसी ऐसी कंपनी से जो वर्तमान अथवा इससे पूर्व किसी भी कंपनी अधिनियम के अंतर्गत पंजीकृत या समामेलित हो, हुई हो। इस प्रकार कंपनी का पंजीयन या समामेलन होना आवश्यक है, यानी रजिस्टर्ड उसको कराना बहुत ज़रूरी है। कंपनी एक नागरिक नहीं, मूल अधिकार भी प्राप्त नहीं है। जैसा कि नाम से प्रतीत था कि कंपनी विधान द्वारा कृत्रिम व्यक्ति है, तो ये एक नागरिक नहीं है क्योंकि प्राकृतिक व्यक्ति नहीं है और इसको मूल अधिकार भी प्राप्त नहीं है। भारतीय संविधान और नागरिकता अधिनियम में यह व्यवस्था है कि वास्तविक व्यक्ति को ही देश का नागरिक होता है और वही वोट देने का जो अधिकार होता है रखता है। इसे कंपनी न तो देश का नागरिक है और न ही उसे नागरिकों के जो मूल अधिकार प्राप्त। ऐसी बात करें निकाय वित्त प्राप्त करने की सुविधा कंपनी के अंश हस्तांतरण होने की वजह से निकाय वित्त जैसे व्यवस्था के अंतर्गत कम से कम समय में अधिक पूंजी प्राप्त की जा सकती है। यदि इसके अतिरिक्त कार्य विस्तार की दशा में भी अधिक वित्त की आवश्यकता होती है तो ऋण पत्रों का निर्गमन भी कर सकती है। इस प्रकार अंशों और ऋण पत्रों के रूप में निकाय वित्त प्राप्त करने की सुविधा केवल कंपनी जैसे बड़े जो प्रारूप में ही, अन्य प्रारूपों में तो ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। कंपनी का सामाजिक चरित्र की बात करें तो जैसा कंपनी के जो संचालकों का चरित्र होता है वैसा ही उस कंपनी की, जैसे साख की बात करें तो जैसे वहाँ के जो व्यक्ति हैं जो कार्य कर रहे हैं उनका जैसा चरित्र हुआ वैसा ही कंपनी का चरित्र हुआ। अभियोग चलाने का अधिकार है, राइट टू शो। कंपनी की एक प्रमुख विशेषता यह भी है कि वह अन्य पक्षकारों पर तथा अन्य पक्षकार कंपनी पर अभियोग चला सकते हैं, यानी मुकदमा। इतना ही नहीं, वह अपने सदस्यों पर तथ्य उससे अभियोग चला सकते हैं। अब बात करें, ये तो हमने इसकी बात करी विशेषताओं की, अब बात कर लेते हैं इसके जो लाभ क्या हैं। लाभ और हानि की भी बात कर लें। संयुक्त पूंजी वाली जो कंपनी है, advantage of joint stock company, एक तो सीमित दायित्व है, जहां पार्टनरशिप में और हमने सौ एकाकी व्यापार में देखा कि असीमित दायित्व था, तो यहाँ उसके द्वारा जो क्रय किए गए अंशों के अंकित मूल्य के बराबर ही उसके उसका दायित्व जो सीमित दायित्व रहेगा। हित स्थानांतरण की सुविधा, यहाँ हित स्थानांतरण या ट्रांसफर की जो व्यवस्था है वो है, कहीं दिक्कत नहीं है कि अपने हित को दूसरे को, लेकिन सार्वजनिक कंपनी में है, निजी कंपनी में नहीं है। अल्प बचत को प्रोत्साहन, कंपनी का जो प्रारूप अल्प बचत करने की जो प्रवृत्ति को प्रोत्साहित करती है। पूंजी तथा योग्यता का अद्भुत समन्वय, कंपनी पूंजी तथा योग्यता के समन्वय से का विचित्र अनुपम उदाहरण है। कंपनी अंशधारी पूंजी का विनियोग करती है और संचालक प्रबंध अपनी व्यावसायिक योग्यता प्रदान करते हैं। परिणामतः कंपनी के कार्य का कुशलता से संचालन होता है। बड़ी मात्रा में उत्पादन को प्रोत्साहन, कंपनी द्वारा आसानी से पूंजी एकत्रित हो जाती है और बड़े बड़े उद्योग धंधों को स्थापित स्थापना होती है। एक बड़ी मात्रा में जब उत्पादन संपन्न होता है तो निश्चित ही रोज़गार के साधन है, सस्ता माल है, सरकार को करों में राहत आदि की छूट मिल जाती है। नवीन उत्पाद विधियों का प्रयोग, जो लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी है, नवाचार इनोवेशन की बात करते हैं, उसका भी इसमें प्रयोग किया जाता है। विस्तार और विकास की अपार संभावनाएँ, यानी भावी जो सार्वजनिक कंपनी के विशाल साधन होने के कारण विस्तार और विकास के लिए व्यवसाय को औपचारिक पुनः संगठन करने की आवश्यकता नहीं होती है। औद्योगिक अनुसंधान संभव, यानी कंपनी के विस्तृत आर्थिक साधन होने के कारण व्यक्ति रूप जो रिसर्च, जो अनुसंधान, जो कार्यशालाएँ हैं, उनका निर्माण कर कर और अनुसंधान किया जा सकता है। विनियोग संस्थाओं के लिए विनियोग के साधन है। ये कंपनी जो प्रतिभूतियों और संस्थाओं के विनियोग में उपयुक्त माध्यम कही जा सकती है। तो इस कंपनियों ने वित्तीय संस्थाओं के विकास को अप्रत्यक्ष रूप से महत्वपूर्ण भूमिका, यानी लोग जो अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, शेयर्स खरीदना चाहते हैं, जो ऋण मिलने में सुविधा, इजी टू गेट लोन की बात करें तो कंपनी के प्रारूप की अधिक होने के कारण ऋण मिल जाता है। ये जैसी बड़ी संस्थाएँ हैं तो इनको निश्चित ही बड़ा लोन उपलब्ध हो जाता है। योग्य और अनुभवी विशेषज्ञों की नियुक्ति, कंपनी के विस्तृत साधन होने के कारण यहाँ योग्य अनुभवी और प्रबंधक जो C S C S, I C W A, जो भी अच्छी वित्तीय सलाहकार या जो भी व्यक्ति है एम डी, जिनको बढ़िया तनख्वाह मिलने की वजह से वो लोग इसमें अनुभव, अपने अनुभव और विशेषज्ञों की नियुक्ति कर सकते हैं। प्रबंध का पेशे के रूप में विकास, कंपनी प्रबंध व्यवस्था पेशेवर प्रबंधकों की सेवाएँ लिए जाने के कारण कंपनी विकास के साथ साथ प्रबंध पेशे के रूप में भी विकसित होता जा रहा है। अच्छा, प्रबंध के ज्ञान देने हेतु विशिष्ट शिक्षण संस्थाएँ भी अस्तित्व में आ गई। विनियोगों, विनियोक्ताओं को लाभ, जो इन्वेस्ट, इन्वेस्टर्स हैं, एडवांटेज की बात करें उनको, तो कंपनी संगठन में जो विनियोक्ताओं के लिए विनियोग सुरक्षित रहते हैं और जोखिम की श्रेणी श्रेणी भी हो जाता है, छोटी छोटी बचतों को प्रोत्साहन मिलता है, आवश्यकता पड़ने पर पैसा वापस भी मिल जाता है, व्यक्तिगत संपत्ति सुरक्षित भी रहती है। जनता का विश्वास की बात करें कि कंपनी विधान अपने वार्षिक खाते और प्रतिवेदन प्रकाशित करती है, जिससे लोग उनको देखकर इसमें इसकी कंपनी की जो क्रेडिट साख या लाभदायकता जिसको भी देखकर अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब जब अच्छाइयों की बात करते हैं तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो कुछ कमियां भी है, कुछ हानियां भी हैं इसमें। डिसएडवांटेज ऑफ जॉइंट स्टॉक की बात करें तो निर्माण में वैधानिक कठिनाई, जहाँ भी हम देखते हैं कि कहीं न कहीं कोई भी काम स्टार्ट करते हैं बड़े स्केल पे करेंगे तो निश्चित ही छोटी मोटी जो कठिनाइयाँ हैं, लीगल है, जो भी एनवायरमेंटल है, एनओसी की है, जो चलती रहती है। प्रवर्तकों द्वारा छल कपट, कभी कभी देखा जाता है कि लोग काम तो बड़े ईमानदारी से करने के ढोंग करते हैं, लेकिन वास्तविकता ये कुछ और ही होती है। आए दिन देखते हैं बड़े बड़े फ्रॉड, धोखाधड़ी है।
ये अनुचित सट्टे को प्रोत्साहन, अनुचित सट्टेबाजी को प्रोत्साहन की बात करें तो अंशों के स्थानांतरण अनुचित सट्टेबाजी की मनोवृत्ति का जन्म और विकास में सहायक सिद्ध है। अच्छे संचालक मंडल प्रतिवर्ष लाभांश की दर में परिवर्तन, अंशों के उतार, जो मूल्य को उतार चढ़ाव को जन्म देते हैं, फलस्वरूप स्टॉक एक्सचेंज में सट्टेबाजी का अड्डा, अड्डे बन गए, जहाँ दिन रात अटकलें लगाई जाती है। कुकर्म का फल अकेला विनियोगता सहन नहीं करता, वरन सभी संपूर्ण समाज को ही हानि उठानी पड़ती है और कष्ट सहने पड़ते हैं। कभी बढ़ गए, कभी घट गए, कभी पैसे लगा दिए सट्टेबाजी को, तो ये भी एक जुआशाही है। अल्पकालीन जो अल्पतान प्रबंध की बात करें तो प्रजातांत्रिक प्रबंध व्यवस्था मात्र एक दिखावा है, झूठा ढोंग जो जनता के द्वारा जनता के लिए जनता का शासन की बात करते हैं, लेकिन या तो चुने हुए जो प्रति या ज़्यादा पैसे वाला जिनके पास ज़्यादा शेयर उन लोगों से कार्य करवाया जाता है, तो निश्चित ही इसमें जो अल्प प्रजातंत्र की बात करते हैं तो वो कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा। संचालन सत्ता का केंद्रीकरण की बात करते हैं कि अंशधारियों द्वारा समय, लग्न और योग्यता के अभाव में सक्रिय भाग न लेने के उनके बिखरे होने, कंपनी कार्यालय में काफ़ी दूर दूरी पर होने, अत्यधिक संख्या के कारण एक दूसरे से अपरिचित होते हैं। इन अधिनियम की विभिन्न व्यवस्था जो व्यवस्थाओं का ज्ञान भी नहीं होता, वार्षिक जो सभाएँ हैं उपस्थित न होने और संचालकों द्वारा दी जाने वाली सूचनाएँ अधूरे होने, संचालकों द्वारा अपने अधिकारों का दुरुपयोग करने, विभिन्न मताधिकार वाले अंशों के निर्गमन के कारण संचालन सत्ता इतने गिने जो गिने चुने लोगों के व्यक्तियों के हाथ में ही केंद्रित होकर रह गई है। गोपनीयता का अभाव की बात करें, लैक ऑफ सीक्रेसी की बात करें तो विभिन्न विषयों पर अंशधारियों का अनुमोदन प्राप्त करने और वार्षिक खातों का प्रकाशित करने, महत्वपूर्ण प्रोडक्टों को पंजीयन कार्यालय में प्रस्तुत होने, वैधानिक अनिवार्यता आवश्यक शुल्क देकर उन्हें देखने की जो व्यवस्था है के कारण इनकी गोपनीयता का भी पूर्ण जो अभाव पाया जाता है। ऐसे ही प्रत्यक्ष प्रेरणा का अभाव है, यानी इसमें स्वरूप में व्यक्त व्यवस्था जो व्यवस्था का जो भार संचालन वेतन भोगी अधिकारियों के कंधों पर रहता है, तो निश्चित ही उतनी रुचि उत्साह लग्न से काम नहीं करते जितना कि स्वामी करता है। भाई जब चुने हुए व्यक्ति कार्य कर रहे हैं और काम ये करे प्रॉफिट सबको मिले, तो कहीं ना कहीं व्यक्ति के मन में मस्तिष्क में ये बात आ जाती है कि मेरे ज़्यादा काम करने की मुझे आवश्यकता नहीं है, या कहीं ना कहीं वो काम चोरी और इनसे बचते हैं। सीमित कार्य क्षेत्र, इसका जो क्षेत्र पार्श्व सीमा नियम जो उद्देश्य वाक्य द्वारा सीमित रहता है, इसकी परिधि में कोई भी काम नहीं कर सकते। यानी इससे परे होकर कोई भी कार्य नहीं है, जो उद्देश्य, जो वाक्य है, जो ऐसे हित संघर्ष की बात करें, कंपनी के स्वामी, प्रबंध कर्मचारी, उनके उपभोक्ता का अलग अलग व्यक्ति होते हैं, उनमें हित पृथक पृथक होते हैं, वे सदैव अपने हितों की रक्षा के लिए प्रयत्नशील रहते हैं। संघर्ष स्थल मात्र बनकर रह जाता है, निरंतर संघर्ष की स्थिति, कभी उपभोक्ता, कभी नियोक्ता, कभी स्वामी, कभी या आयदिनी है जो कभी। ऐसे ही बात करें, अत्यधिक वैधानिक हस्तक्षेप की बात करें, कंपनी पर पग पग पर वैज्ञानिक औपचारिकता पूरी करनी पड़ती है। अधिनियम की जो व्यवस्थाओं का पालन करना पड़ता है, जरा सी गलती हो जाने पर दंड का जो भुगतान करना पड़ता है। फलस्वरूप प्रबंध वर्ग का अधिकांश समय इस बात पर खर्च हो जाता है कि किस प्रकार कानूनी पकड़ के बाहर रहा जा सके। सरकारी हस्तक्षेप की बात करें, जब सरकार जब चाहे अपनी इच्छानुसार नियमों, उपनियमों और जो व्यावसायिक जो नीतियाँ हैं को परिवर्तित करती रहती है, जिसके फलस्वरूप इसमें अच्छा प्रभाव नहीं पड़ता है। एक व्यक्ति का कंपनी के दोष, जो वर्तमान में एकल व्यक्ति जो कंपनी आ गई, कभी कभी सीमित दायित्व सिद्धांत का लाभ उठाने हेतु एकाकी व्यवसायी अन्य व्यक्तियों को नाम मात्र का सदस्य बनाकर सार्वजनिक कंपनी का निर्माण कर बैठता है। फलस्वरूप कंपनी की जो वास्तविक सत्ता और स्वामित्व की एक ही व्यक्ति के हाथ में रहता है, अन्य नामजद व्यक्तियों को तो मात्र एक कठपुतली जो उनके इशारों पर नाचते रहते हैं। बड़े व्यापार के दोष आकार जितना बड़ा हो जाने के कारण प्रबंध कुशलता का जो हास है, उनके रुचि फ़ैशन परिवर्तन और नई तकनीकी का विकास, सरकारी नीतियाँ में परिवर्तन, व्यावसायिक अवसाद पर प्रभाव इन पर पड़े बिना नहीं रहा रहता। एक निश्चित सीमा से अधिक उत्पादन करने में क्रमागत उत्पत्ति हास नियम लागू होने के कारण उत्पादन लागतों में वृद्धि होती है और यही नहीं, वरन मानवीय जो समस्याएँ जो भी है, जन्म लेती है। तो आज हमने कंपनी, जो संयुक्त पूंजी वाली कंपनी के बारे में अध्ययन किया।